तो चलिए फ्रेंड, आज भी मैं एक नए टॉपिक के साथ आया हूं और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि effect on boiler efficiency when moisture percentage increased in fuel, यानी कि अगर फ्यूल के अंदर मॉइस्चर का जो percentage है वो अगर इंक्रीज होता है तो बॉयलर के एफिशिएंसी पे क्या इफेक्ट आने वाला है उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि गर्मी के समय में जो हमारा coal है उसके अंदर मॉइस्चर जो है बहुत कम रहता है, लेकिन वही अगर बरसात की बात करें तो उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज हो जाता है। तो ये जो मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज हो रहा है तो इसकी वजह से बॉयलर के एफिशिएंसी में क्या इफेक्ट आने वाला है और कितना इफेक्ट आएगा, इसको हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, इसके बारे में हम लोग आज डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारे साथ बने रहिएगा, पूरे एंड तक वीडियो देखिएगा, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो चलिए फ्रेंड, अभी हम लोग समझ लेते हैं कि फ्यूल के अंदर यानी कि coal के अंदर अगर मॉइस्चर का कंटेंट इंक्रीज होता है तो बॉयलर का जो एफिशिएंसी है उस पर क्या इफेक्ट आने वाला है। तो यहां पे मॉइस्चर का मतलब क्या हो गया, फ्यूल के अंदर अगर मॉइस्चर है इसका मतलब हो गया कि फ्यूल के अंदर वाटर कंटेंट है, ठीक है। फ्यूल के अंदर क्या है, मॉइस्चर है, यानी कि वाटर है। और ये वाटर क्या होता है, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कि जब हम लोग कंबशन करवाते हैं तो ये वाटर के फॉर्म में नहीं रहता है, बल्कि ये क्या हो जाता है, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसको स्टीम में कन्वर्ट होने के लिए यहां पे क्या चाहिए, इसको हीट का जरूरत पड़ता है। ये हीट को एब्जॉर्ब करके जो वाटर है वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये कौन सा हीट को एब्जॉर्ब करता है, तो यहां पे वाटर से स्टीम बन गया, यानी कि फेज का चेंज होता है, तो यहां पे लैटेंट हीट का एब्जॉर्ब कर लेता है। ये कौन सा हीट एब्जॉर्ब करेगा, तो लैटेंट हीट को एब्जॉर्ब करता है। तो वाटर को 1 kg water को 1 kg steam में कन्वर्ट होने के लिए यहां पे कितना हीट लगता है, तो यहां पे हीट लगता है लगभग हमारा 584 किलो कैलोरी पर केजी, यानी कि 584 किलो कैलोरी लगेगा 1 kg water को स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये क्या हो गया, इसका लैटेंट हीट हो गया, ठीक है। और यहां पे हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े हैं कि heat loss due to moisture. देखिए हम लोग एक फॉर्मूला पढ़े थे कि heat loss due to moisture in fuel. तो वो फॉर्मूला क्या है, तो वो फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है कि हमारा मॉइस्चर कंटेंट कितना है, यानी कि m, ठीक है, और इनटू क्या करते हैं 584, और ये 584 क्या है, तो इसका जो लैटेंट हीट है वो है, और यहां पे हमें प्लस कर देना है क्या, तो सीपी यानी कि स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टीम, यानी कि जो ये स्टीम है इसका स्पेसिफिक हीट कितना होगा वो, और इनटू करना है टीएफ यानी कि flue gas temperature minus TA यानी कि एम्बिएंट टेम्परेचर, और यहां पे हम लोग ब्रैकेट क्लोज करके डिवाइड क्या कर देते हैं, जीसीवी ऑफ फ्यूल।
ठीक है, और इंटू 100 भी रहता है, उधर स्पेस कम हो गया। तो ये हमारा क्या होता है, एक बेसिक सा फॉर्मूला होता है कि हमारा मॉइस्चर की वजह से कितना हीट लॉस करेगा, यानी कि जब हमारा ये जो हीट लॉस हो रहा है वो कितना हीट लॉस होगा, इस फॉर्मूला से हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं। तो चलिए हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए कि हमारा जो बॉयलर है उसमें जो हमारा एग्जिट फ्लू गैस हो रहा है, जो फ्लू गैस एग्जिट हो रहा है उसका टेम्परेचर कितना है, यानी कि TFG जो है फ्लू गैस एग्जिट टेम्परेचर मान लीजिए हमारा कितना है 140 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। और हमारा जो एम्बिएंट टेम्परेचर यानी कि जो हम लोग FD से एयर सक कर रहे हैं उसका टेम्परेचर मान लीजिए कितना है, तो 30 डिग्री सेल्सियस मान के चलते हैं कि 30 डिग्री सेल्सियस हमारा एटमॉस्फेरिक का जो टेम्परेचर है वो है, ठीक है। अब यहां पे जो हमारा स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टीम है वो कितना होता है, यानी कि CPS कितना होता है, इसको हम लोग लेते हैं 0.45 ये होता है, ठीक है। अब देखिए, अब हमें क्या चाहिए, जीसीबी। तो अज्यूम कर लेते हैं कि हमारा जो फ्यूल है उसका जो जीसीबी है वो कितना है, मान लीजिए 4000 किलो कैलोरी पर केजी हमारा कोल का जीसीबी है। अब हमको यहां पे क्या चाहिए, मॉइस्चर। तो मान लेते हैं कि इनिशियली में जो हमारा फ्यूल है उसके अंदर मॉइस्चर कितना है, तो मॉइस्चर है इसके अंदर मान लीजिए हमारा 10% इसके अंदर मॉइस्चर है। और फिर ये जो मॉइस्चर है वो बरसात के समय में सीधे double हो जा रहा है, यानी कि न्यू जो मॉइस्चर हमारा आ रहा है फ्यूल के अंदर वो कितना हो जा रहा है, 20% हो जा रहा है। यानी कि जैसे ही हमारा मॉइस्चर double होगा तो बॉयलर के एफिशिएंसी पे क्या इफेक्ट आने वाला है उसको हम लोग इस वीडियो में कैलकुलेट करने वाले हैं और उसको समझने वाले हैं। तो चलिए अभी हम लोग इसको देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग जो एग्जिस्टिंग जो हमारा मॉइस्चर है यानी कि 10% है, इस पे हम लोग कैलकुलेट करके देखते हैं heat loss due to moisture in fuel. तो हमको क्या करना है, इस फॉर्मूला में डायरेक्टली आपको पुट अप कर देना है। तो अभी हमारा मॉइस्चर कितना है, 10% है, यानी कि इसको आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, 0.1 लिख सकते हैं। तो यहां पे मॉइस्चर के जगह पे आप लिख दीजिए 0.1, ठीक है, और इंटू 584 कर दीजिए, प्लस सीपी ये कितना है, स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टीम हमारा कितना होता है, 0.45 होता है, ठीक है। और TF हमारा कितना है, TF 140 minus 130 कर दीजिए, 140 माइनस 30, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज करके डिवाइड जीसीबी कितना है हमारा, जीसीबी मान लीजिए 4000 है, तो यहां पे आप 4000 से डिवाइड करके इंटू 100 कर दीजिए। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आने वाला है इसको हम लोग देख लेते हैं। तो 140 माइनस 30 यानी कि 110 हो जाएगा, और इंटू 0.45 और प्लस कर देना है 584, ठीक है, और इंटू 0.1 और इंटू 100 ये वाला, और डिवाइड कर दीजिए 4000 से।
तो आपका वैल्यू आ जा रहा है 1.58% आ रहा है, ठीक है। ये हो गया हमारा एग्जिस्टिंग मॉइस्चर की वजह से। अब हम लोग क्या करेंगे कि जैसे ही हम लोग double कर दे रहे हैं, मॉइस्चर का जो कंटेंट है वो double हो जाता है, तब जाके हमारा जो हीट लॉस होगा वो कितना होगा, यानी कि heat loss due to increase in moisture in fuel. तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, तो सिमिलरली इसी फॉर्मूला में अब यहां पे 20% है तो ये क्या हो जाएगा, 0.2 हो जाएगा। तो यहां पे आप क्या लिखेंगे, 0.2 इंटू 584 और प्लस सीपी यानी कि 0.45 और इंटू 140 माइनस 30 और डिवाइड कर दीजिए 4000 इंटू 100, ठीक है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, 140 माइनस 30 इंटू 0.45 और प्लस 584 और इंटू 0.2 और इंटू 100 और डिवाइड कर देना है आपको किससे, तो 4000 से। तो आपका वैल्यू आ जा रहा है 3.16%। यानी कि जैसे ही आप मॉइस्चर double करते हैं तो आपका जो हीट लॉस है वो इंक्रीज हो जा रहा है। और एक चीज हम लोग देखे थे, जब हम लोग इनडायरेक्ट मेथड से बॉयलर का एफिशिएंसी कैलकुलेट करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि 100 माइनस जितने भी लॉस है उसको हम लोग, जैसे कि ड्राई फ्लू गैस लॉस हो गया हमारा, जो हाइड्रोजन की वजह से लॉस हो गया, मॉइस्चर की वजह से लॉस हो गया, एयर के अंदर मॉइस्चर की वजह से लॉस हो गया, यानी कि जितने भी हमारा लॉस होता है, रेडिएशन लॉस, ये सब चीज लॉस को हम लोग माइनस कर देते हैं। तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे एफिशिएंसी को निकालने के लिए। इस तरह से इस कैलकुलेशन से हम लोग देखें कि अगर हम लोग मॉइस्चर का कंटेंट इंक्रीज कर रहे हैं तो हमारा जो हीट लॉस है वो भी इंक्रीज हो रहा है। और BoilerEfficiency निकालने का जो वे है उसमें हम लोग क्या करते हैं, 100 माइनस जो भी लॉस है उसको करते हैं। तो 100 माइनस अगर हम लोग इसको करेंगे तो हमारा वैल्यू क्या आएगा, कुछ आएगा, ठीक है। और 100 माइनस इसको करेंगे तो हमारा वैल्यू क्या होगा, इससे रिड्यूस आएगा। इसका मतलब हो गया कि अगर हम लोग फ्यूल के अंदर मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज करेंगे तो बॉयलर का जो एफिशिएंसी है वो डिक्रीज होगा। तो यहां पे हम लोग अभी समझने वाले हैं कि अगर फ्यूल का जो मॉइस्चर है वो सीधे अगर double कर दे रहे हैं तो बॉयलर के एफिशिएंसी में कितना परसेंट रिड्यूस होगा, उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसको कैलकुलेट करना बहुत ही सिंपल है। इसको करना क्या है कि हमारा 20% अगर हमारा जो मॉइस्चर है उसकी वजह से हमारा कितना हीट लॉस हुआ है, तो 3.16 और माइनस कर देना है कि हमारा प्रीवियस यानी एग्जिस्टिंग जो मॉइस्चर था उसमें हमारा कितना लॉस हो रहा था, तो 1.58 था। तो इसको जब हम लोग माइनस करेंगे यानी कि 3.16 माइनस 1.58, तो इसका वैल्यू आ जा रहा है 1.58%। यानी कि हमारा जितना बॉयलर का एफिशिएंसी आ रहा था और मॉइस्चर हम लोग सीधे double कर देंगे तो हमारा जो एफिशिएंसी है वो और इतना परसेंट कम हो जाएगा। मान लीजिए हमारा यहां पे 85% आ रहा था तो यहां पे हमारा 85 माइनस 1.58, ये वाला 1.58 किए हैं, तो जब इसको हम लोग माइनस करेंगे 85 माइनस 1.58 करेंगे तो हमारा जो वैल्यू है वो कितना आ जा रहा है 83.42%। यानी कि इस पैरामीटर के अकॉर्डिंग हमारा जब मॉइस्चर double हो रहा है तो हमारा जो एफिशिएंसी है वो इसमें इतना डिक्रीमेंट हो रहा है, यानी कि हमारा मॉइस्चर बढ़ रहा है तो एफिशिएंसी क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो आप लोग अपने प्लांट का पैरामीटर को राइट डाउन करके आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा कि आपके यहाँ अगर मॉइस्चर का percentage इंक्रीज या डिक्रीज हो रहा है तो क्या एफिशिएंसी पे इफेक्ट आने वाला है, एक बार आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर मेरे चैनल Power Plant discussion में आप लोग नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए friends, thank you so much.